हाई गाईज वेल्कम बेक टो माई चैनल माई नेम इस रिष्ठी आज मैं यहां पर आप लोग के साथ एक कुल ही अलग कॉंटेंट लेके आई हूँ जैसे मेरे चैनल में ज्यादा तर हॉल्स वीडियो एंड मेकाव यह सब ला रही थी आज जो में वीडियो आप लोग के नेल है एसे तो मिली जाया है कि मिठा दही कैसे बनाते है लेकिन यहां पर मैं आप लोग के साथ श्ययर करने वाली हूंं पाउडर मिल्क से आप लोग कैसे बल्कुल ही बजार जैसा दही कैसे बना सकते हैं आप लोग ने देखी लिए के पानी में powder milk mix किया गया है तो यहाँ पर मैं quantity आप लोग को बता देती हूँ यहाँ पर 18 लिटर पानी में या 2 kg लिया गया है powder दूद यहाँ पर normal पानी ही use किया गया है दूद को मिला कर अच्छे से आपको mix करना परेगा ताकि कोई भी लंस ना रहे लंस रहने से अच्छे से दई कभी नहीं बेठे गया इसके बाद यहाँ पर चुले पर मनाया गया है यहाँ में दूद दूद को डाल दिया गया है इसके बाद थोड़ा टाइम उसको उबाला गया है बिल्कुल ही उबाल लाने का जरूरत नहीं है जब थोड़ा सा गरम हो ज बातेशा और आप लोग को ध्यान रखना है जब भी आप लोग दूद बिठाते हो गैस पे या पे चुले पे तब आपको कंटीनिव इसको चलाना है मुझे नहीं पता हिंदी में बातेशा को क्या बोलते हैं बातेशा को आप लोग को समझ में आजायें किस चीज के बारे में बात करिए और यहां पर चीओ नहीं डालना गया क्योंकि पानी छोड देता है तो आप लोग को एए धियान में रखना है कभी भी अगर मीठा दही बनाते हैं तो आपको चीनी नहीं यह दालना है आपको यहाँ पर बातेश्यादाणना है तो इसको डालके आपको अच्छे से उबाल लाना है जब उबाल आ जाएगा दोध में तब आपको इसे नीचे किसी दूसरे बरतन में निकाल लेना है और आप लोग देख सकते हो इधर कंठी न्यू फेन के नीचे चलाया जा रहा था दूद को ताकि अच्छे से ठंडा हो जाए दूद एक चलनी से चान कर इसे दूसरे बरतन में डालना परेगा क्योंकि चलनी इधर इसलिए यूज किया गया है ताकि अगर थोड़ा सा भी लंस रहे गया हो तो यह चलनी में अटक जाएवा इसके बाद यहाँ पर मिटी की बरतन इसको पातिल कहते है इन इसमें डूद को डाला गया है और इधर वार से खरीदा हुआ दही लग उसको एक पातिल में सिर्फ तीन चमज डाला गया और इसके बाद इसको अच्छे से ढखके रखा गया है कोई भी हवा अंदर ना घुसपाए बिल्कुल गरम होना चाहिए जगा तब ही दही बनता है ठंडे के सीजन में बना रहे हूँ दही तो आप लोग को क्या करना है एक बरा सा ब्लैंकेट से उसको ढखके रख डे सुबह ही इसको करीब करीब 10-11 बजे हम लोगों ने देखा कि बिल्कुल अच्छे से दही बैठ गया था तो ये दही बनाना मिठी बनाना बिल्कुल ही इजी है लेकिन टेकनिक थोड़ा सा अलग है तो आप लोग ट्राय करके देख सकते हैं कर दो